आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ book of the dead, जो इजिप्शियन बुक है उसकी summary. तो शुरू करते हैं इस बुक की summary मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। हज़ारों वर्ष पूर्व लिखी गई book of the dead दरअसल ये कोई किताब नहीं है, बल्कि एक बड़े से पपायरस प्लांट के पन्ने पर लिखे हुए विशिष्ट मंत्रों का संकलन है। ये पपायरस प्लांट जो है ये egypt में बहुत आयत में पाया जाता था। वहाँ की रेतीली भूमि पे आसानी से उग जाता था। फिर इसकी जो बाहरी सतह थी इस प्लांट की डंडी की, उसे छील दिया जाता था और इस डंडी को पीट पीट के उसे पन्ने की एक रूप दिया जाता था। ये पन्ना सालों तक खराब नहीं होते। सबसे अच्छे से संरक्षित जो book of the dead है वो एक इजिप्शियन आदमी की है, जो कि नाम है उसका book of Anni. पहले जो विशिष्ट मंत्र हुआ करते थे ये पिरामिड के अंदर उसकी दीवारों पे या ताबूत के ऊपर उकेरे जाते थे और मिस्रवासियों का मानना था कि जब भी किसी राजा की मृत्यु हो जाती थी तो मरने के उपरांत ये मंत्र उसे सहायता करते थे स्वर्ग तक पहुंचाने में या फिर मोक्ष दिलवाने में। और ये मंत्र पहले सिर्फ राजाओं के लिए ही लिखे जाते थे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता रहा ये मंत्र आम होते चले गए और फिर एक समय आया जब book of the dead कोई भी खरीद सकता था अपने लिए। आज लगभग पच्चीस हज़ार book of the dead मिल चुकी हैं, लेकिन काफ़ी ख़राब कंडीशन में है कई। लेकिन ये जो book of Anni है ये ब्रिटिश म्यूज़ियम लंदन में जो है वहाँ पे रखी गई है। लगभग 78 फीट लंबी ये किताब है जो कई पपायरस के पन्नों को जोड़कर बनाई गई है। मिस्रवासियों का मानना था कि मरने के बाद आत्मा पर विभिन्न प्रकार के उत्पीड़न होते हैं, जैसे पाताल लोक में उसे राक्षस मिलते हैं, दानवी शक्तियाँ मिलती हैं जो उसे तंग करती हैं और स्वर्ग तक उसे जाने में अवरोध उत्पन्न करती हैं। पर जो ये दीवारों और ताबूत पे जो उकेरे हुए मंत्र थे ये आत्मा की रक्षा करते थे और उसे सही रास्ता दिखाते थे कि उसे अब क्या करना है। मरने के बाद ये जो मिस्रवासी में जो राजा लोग होते थे इनके शरीर के सारे अंग निकाल दिए जाते थे, सिर्फ दिल को छोड़ दिया जाता था, क्योंकि मिस्रवासियों का मानना था कि दिल से ही हमारे अच्छे बुरे कर्मों का सारा हिसाब किताब होता है। अंत में दिल के स्थान के ऊपर एक सोने का विशेष टाइप का कीड़ा रख दिया जाता था। ये कीड़ा सोने का भी हो सकता था और एक खास करके ग्रे कलर के पत्थर से भी उकेरा जाता था। देखने में ये कीड़ा बिल्कुल बीटल के शेप का होता था। अब ये दिल के ऊपर क्यों रखा जाता था इसकी भी एक कहानी है जो हम आगे जाके जानेंगे।
जब अच्छे बुरे कर्मों का हिसाब होगा आत्मा की, तब ये कीड़ा अपने रोल में आएगा और तब हम लोग को मालूम पड़ेगा कि आखिर ये बीटल शेप्ड कीड़ा जो रखा जाता था हार्ट के ऊपर, ये क्या करता था। book of the dead चार सेक्शंस में विभाजित है। सबसे पहले सेक्शन में हम जानते हैं कि मरने के बाद जो आत्मा है वो पाताल लोक में प्रवेश करती है और अगर आत्मा पाताल लोक से सही सलामत वापस आ जाएगी तब उस बॉडी के अंदर ये फिर से प्रवेश कर सकती है उस मरे हुए इंसान में, और तब उस बॉडी को फिर से मिल जाएगी पावर बोलने की और मूवमेंट करने की। दूसरे सेक्शन में बताया गया है विभिन्न प्रकार के भगवानों के बारे में, जगहों के बारे में, जैसे एक लेक है जो आग उगलती है और कई ऐसे गेट्स हैं जहाँ पे बड़े-बड़े राक्षस उसका पहरा दे रहे हैं। कैसे ओरिजिन हुआ इन जगहों का, भगवानों की क्या किंवदंतियाँ हैं, इनके बारे में जानकारी दी गई है। तीसरे सेक्शन में बताया जाता है कि कैसी वो जो आत्मा है जो मृत शरीर से निकली है वह दिन भर यात्रा करती है और शाम को उसे पाताल लोक में भगवान ओसाइरस के सामने पेश होना है। भगवान ओसाइरस जो अच्छे बुरे कर्मों का हिसाब करते हैं। और चौथे सेक्शन में बताया गया है कि कर्मों के लिए वो माफ़ी मांगती है आत्मा। मरे हुए इंसान को अगर माफ़ी मिल जाती है उसकी आत्मा को, तब फिर जो गॉड ओसाइरस हैं उसे मोक्ष दे देते हैं, उसे इमॉर्टैलिटी दे देते हैं। ये जो book of the dead थी, जब ये आम हो गई कि कोई भी इसे बनवा सकता था, तब ये काफ़ी महंगी किताब हुआ करती थी। उसकी कीमत जितना एक मज़दूर पूरी ज़िंदगी में कमाता है उसकी आधी रकम थी। ज़्यादातर जो book of the dead है ये आदमी लोग की है। रेशियो जो पहले था टेन इस टू वन का था। अगर दस आदमी की लिए बनी है book of the dead तो सिर्फ एक ही वुमेन के लिए बनी होती थी। लेकिन धीरे धीरे आगे समय में औरतों की भी book of the dead बनने लगी और यह रेशियो बढ़ता चला गया। book of the dead है ये काफ़ी लंबी भी हो सकती है, चालीस मीटर तक लंबी हो सकती है और सबसे शॉर्ट जो बुक मिली है वो सिर्फ एक मीटर की मिली है। पपायरस प्लांट को जोड़कर ये जो बुक बनती थी इसकी चौड़ाई पंद्रह सेंटीमीटर से लेके पैंतालीस सेंटीमीटर के बीच में होती थी। और जब ये लिखी जाती थी बुक ज़्यादातर लेफ्ट से राइट साइड में लिखी जाती थी और ब्लैक और रेड इंक का प्रयोग किया जाता था लिखने के लिए। ब्लैक इंक का प्रयोग होता था सिंपल कुछ भी लिखना हो उसमें सिंबल्स बनने हो, लेकिन जब भी कोई खास मंत्र, कोई खास स्पेल के बारे में जानकारी देनी होती थी तब रेड इंक का इस्तेमाल किया जाता था। अब ये जो book of the dead थी ये पर्सनलाइज्ड होती थी, मतलब जिसकी बुक है ये उसका नाम ज़रूर लिखा रहेगा। ये खास जो लोग थे, जो प्रीस्ट थे वही बनाते थे और जो नाम की जगह होती थी उसे खाली छोड़ दिया जाता था। जब भी वह कोई किताब खरीदता था जो इंसान, तब उन खाली रिक्त स्थानों पे उस इंसान का नाम फिल कर दिया जाता।
इस बुक में कई स्पेल्स हैं, लेकिन अभी तक सिर्फ 190 स्पेल्स को ही सफलतापूर्वक पढ़ा जा चुका है। अब सबसे पहले क्या होता था, जब किसी इंसान की मृत्यु होती थी तो उसकी बॉडी को पहले ममीफाई किया जाता था। इसके लिए कई प्रीस्ट जो थे वो ये काम करते थे। सारे ऑर्गन्स निकाल लिए जाते थे बॉडी में से, सिर्फ दिल को वहीं छोड़ दिया जाता था, क्योंकि वो मानते थे मिस्रवासी कि दिल में ही सारे इमोशंस हैं, सारी मेमोरीज हैं और जितनी भी इंटेलिजेंस है आदमी की वो दिल में ही वास करती है। अब जब किसी इंसान की मृत्यु हो जाती थी तो सबसे पहले उसकी बॉडी का ममीफिकेशन किया जाता था। ममीफिकेशन के लिए कुछ प्रीस्ट ये काम करते थे। उस इंसान के सारे बॉडी पार्ट्स निकाल लिए जाते, सिर्फ दिल छोड़ दिया जाता। पूरे बदन में खास तरह का नमक भर दिया जाता जिसे नेट्रॉन कहते थे। फिर एक खास तरह के रसायन में कपड़े की पट्टियों को भिगो के पूरे बदन पे लपेट दिया जाता। दिल की जो जगह थी वहीं पर वो स्कैरब जो कीड़ा था बीटल के शेप का, उसका लॉकेट नुमा बना के उसको पलट के उसके हार्ट के ऊपर रख दिया जाता। जब ये काम होता तो खास तरह के मंत्र उच्चार किए जाते जिससे जो वो बॉडी थी और उसकी जो आत्मा है उसको बुरी बलाओं से बचाया जा सके। ये सब प्रोसेस पूरा होने में दो महीने का समय लगता था। ये समय इसीलिए ज़रूरी था जिससे कि बॉडी अपने आइडियल फॉर्म में आ जाए और जब आत्मा पाताल लोक की यात्रा करके वापस से इस बॉडी में प्रवेश करे तो बॉडी जो है बिल्कुल मूवमेंट करने के लिए तैयार हो, उसे कोई भी दिक्कत ना हो। अब जब किसी इंसान की मृत्यु हो गई, उसकी आत्मा निकल गई, तब उस आत्मा को बहुत भयंकर राक्षसों का सामना करना पड़ता। उसमें सांप थे, मगरमच्छ थे, कुछ ऐसे दानव भी थे जो आधे मनुष्य और आधे जानवर थे। कोई ऐसी लेक्स भी थी जिसमें पूरे आग उगलती रहती थी। कई ऐसे दरवाजे थे जिसपे बहुत भयंकर जानवर या राक्षस जो थे वो पहरा करते थे। अब ये बेचारी आत्मा कैसे पार करे ये सब और अंत में ओसाइरिस भगवान के पास पहुँचे अपने कर्मों का हिसाब देने के लिए। यहाँ पे काम आती थी book of the dead. उसमें जो मंत्रोच्चार लिखे होते थे उस मंत्रों की सहायता से आत्मा आराम से ये सारी व्याधियाँ प्यार करते हुए पहुँच जाती थी अपने गंतव्य पे। इन सब व्याधियों को पार करते हुए आत्मा पहुँचती थी फाइनली हॉल ऑफ जस्टिस में, जहाँ पर उसके साथ न्याय किया जाएगा। यहाँ पर 42 देवता होते थे जो उसकी परीक्षा लेंगे। वो बारी बारी से आएंगे और आत्मा से आ, सवाल करेंगे। वे खुद को यकीन जब तक नहीं दिला लेंगे कि इस आत्मा ने कोई बुरे कर्म नहीं किए हैं। बुरे कर्मों में जैसे किसी का दिल दुखाना, छुप कर पड़ोसियों की बातें सुनना या फिर नील नदी का पानी गीला करना, उसको दूषित कर देना।
अगर ऐसा वो आत्मा ने कोई गंदे काम नहीं किए होते, किसी का दिल नहीं दुखाया होता, छुप के बातें नहीं सुनी होती, पानी दूषित नहीं किया होता, तब वो आत्मा फिर से रीयूनाइट हो सकती है अपनी बॉडी के साथ और फिर उसको मिल जाएगा मोक्ष। वो जीवन मरण से छुट्टी पा जाएगी, वह स्वर्ग में चली जाएगी, वहाँ पे उसे कोई दुख नहीं होंगे, सिर्फ सुख ही सुख होंगे। यहाँ पर हम लोग को काम आएगा वो लॉकेट, वो जो बीटल शेप का एमुलेट रखा गया है बॉडी के हार्ट के ऊपर। जब आत्मा से ये सवाल पूछे जाएंगे तो जाहिर है इंसान तो बहुत सारी गलतियाँ करता है ज़िंदगी में, लेकिन इस समय वो जो कीड़ा है वो दिल को इशारा करेगा कि चुप रहो, सारी सच्चाई देवताओं को बताने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम चुप रहो और हाँ भर दो कि हाँ मैंने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, कोई पाप नहीं किया। और ये एमुलेट इस तरह से हेल्प करता था उस आत्मा को, और आत्मा झूठ बोलती थी और भगवान उस पर यकीन भी कर लेते थे और फिर वो जाके अपनी बॉडी से रीयूनाइट होके मोक्ष प्राप्त कर लेती थी। इन सब प्रोसेस के बीच में एक प्रोसेस और भी होता था। जब ये आत्मा झूठ बोल देती थी एमुलेट की सहायता से, तब फिर ये जाती थी एक खास देवी के पास जिसे एनाबिस कहते हैं। ये एनाबिस देवी जो थी उनका चेहरा एक जैकाल की तरह था। ये ऑस्ट्रिच का एक पंख लिए हाथों में खड़ी रहती थी। उस आदमी का दिल वो देती थी आत्मा कि देखो ये मेरा दिल है, और तराजू पे एक तरफ उस इंसान का दिल रखा जाता, दूसरी तरफ ऑस्ट्रिच का वो पंख रखा जाता। अगर ये दिल और वो पंख बिल्कुल बराबर होते, मतलब उस आदमी का दिल बहुत हल्का होता, उसमें पाप ना होता, उसमें द्वेष ना होता, उसमें किसी के लिए जलन नहीं होती, तो आप अब बहुत हल्का महसूस करेंगे खुद को। अगर वो आदमी का दिल वैसे ही हल्का होता ऑस्ट्रिच के पंख की तरह, तब फिर एनाबिस कहती कि जाओ, अब तुमने सब व्याधियाँ पार कर ली हैं, तुम स्वर्ग में आराम से रहो, सब दुखों से तुम छुट्टी पा जाओगे। ये था मेन इन लोग का जो मीन्स एग्जामिनेशन होता है दिल का, कि उसको वे किया जाता था पंख की सहायता से। ये सब होकर जब आत्मा पहुंचती थी तो फिर, अ, उसको बहुत सुख मिलते थे, कहते हैं स्वर्ग में जाकर। और इसलिए जो book of the dead थी इतनी इंपॉर्टेंट थी, जो कि वो हर कदम पे आत्मा का साथ देगी। तो ये थी book of the dead की summary. मैंने कोशिश की ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करने की। आपको ये summary कैसे लगी कमेंट सेक्शन में बताएं। ज़रा सा भी वीडियो अच्छा लगा हो सुनने में तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और जुड़े रहें मेरे चैनल से, सुनते रहें इंटरेस्टिंग कहानियाँ। Thanks for listening, bye for now.